ओम शांति ओम शांति आज 28 सितंबर 2014 दिन शनीवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवाक्यों को मीठे बच्चे जब तुम नंबर वार सतो प्रधान बनेंगे तब यह नैचुरल क्लेमिटीज वा विनाश का फोर्स बढ़ेगा और यह पुरानी दुनिया समाप्त होगी प्रश्न कौन सा पुर्शार्थ करने वालों को बाप का पूरा वर्सा प्राप्त होता है उत्तर पूरा वर्सा लेना है तो पहले बाप को अपना वारिस बनाओ अर्थात जो कुछ तुमारे पास है वह सब बाप पर बलिहार करो बाप को अपना बच्चा बना लो तो पूरे वर्से के अधिकारी बन जाएंगे संपूर्ण पवित्र बनो तब पूरा वर्सा मिलेगा संपूर्ण पवित्र नहीं तो मोच राखाकर थोड़ी सी मानी अर्थात रोटी मिल जाएगी ओम शांति बच्चों को सिर्फ एक की याद में नहीं बैठना है तीन की याद में बैठना है पल एक ही है परंतो तुम जानते हो वह बाप भी है, शिक्षक भी है, सत्गुरु भी है, हम सब को वापिस ले जाने आए हैं, यह नई बात तुम ही समझते हो, बच्चे जानते हैं, वह जो भगती सिखाते हैं, शास्त्र सुनाते हैं, वह सब हैं मनुश्य, इनको तो मनुश् शरीर द्वारा सुनती है यह ज्ञान बुद्धि में होना चाहिए अभी तुम बेहत के बाप की याद में बैठे हो बेहत के बाप ने कहा है रुहानी बच्चो मुझे याद करो तो बाप कट जाए या शासरादी की कोई बात नहीं जानते हो बाप हमको राजयोग सिखला रह कितना भारी टीचर है उँच ते उँच तो पद भी उँच ते उँच प्राप्त कराते हैं जब तुम सतो प्रधान बन जाएंगे नंबर बार पुर्शार्त अनुसार तब फिर लड़ाई होगी नैचुरल क्लेमिटीज भी होंगी याद भी जरूर करना है बुद्धि में सारा ज्यान भी होना चाहिए सिर्फ एक ही बार पुर्शोत्तम संगम युगपर बाप आकर समझाते हैं नई दुनिया के लिए चोटे बच्चे भी बाप को याद करते हैं तुम तो समझदार हो जानते हो बाप को याद करने से विकर्म विनाश होंगे और बाप से उँच पद पाएंगे यह भी जानते हो इन लक्षमी नारायन ने नई दुनिया में जो पद पाया है वैश्य बाबा से ही पाया है यह लक्षमी नारायन ही फिर 84 का चक्र लगा कर अभी ब्रह्मा सरस्वती बने हैं यही फिर लक्षमी नारायन बनेंगे अभी पुर्शार्थ कर र अपने को पतित सिद करते हैं कहते हैं आप सर्वगुन संपन हो हम पापी विकारी हैं कोई गुन नहीं है तुम जिनकी महिमा गाते थे अभी तुम स्विम बन रहे हो कहते हैं बाबा यह शासरादी कप से पढ़ना शुरू हुआ है बाप कहते हैं जब से रावन राज्य शुरू हुआ है यह सब है भगती की सामगरी तुम जब यहां बैठते हो तो बुद्धी में सारा ज्ञान धारन होना चाहिए यह संसकार आत्मा ले जाएगी भगती के संसकार नहीं जाने है भगती के संसकार वाले पुरानी दुनिया में मनुष्यों के पास ही जण मिलेंगे यह भी ज़रूर है तुमारी बुद्धी में है ज्ञान का चक्र चलना चाहिए साथ साथ बाबा को भी याद करना है बाबा हमारा बाप भी है बाप को याद किया तो विकर्म विनाश होंगे ओम, शांति, भग्ति और ग्यान, बाप को कहा जाता है ग्यान का सागर, उनको भग्ति का सारा मालूम है, भग्ति कब शुरू हुई, कब पूरी हुई, मनुश्यों को यह पता नही, बाप ही आकर समझाते हैं, सत्यूग में तुम देवी देवता, विश्व के मालिक थे, वहा पच्चिस सो वर्ष पूरे होते हैं अत्वा त्रेता और द्वापर का संगम होता है तब रावन आता है संगम तो जरूर चाहिए त्रेता और द्वापर के संगम पर रावन आते हैं जबकि देवी देवता वाम मार्ग में गिरते हैं ये सिवाए तुम्हारे कोई नहीं जानते बाप भी आते हैं कल्यूग अंत और सत्यूग आदि के संगम पर और रावण आता है त्रेता और द्वापर के संगम पर अब उस संगम को कल्यानकारी नहीं कहेंगे उनको तो अकल्यानकारी ही कहेंगे बाप का ही नाम कल्यानकारी है द्वापर से अकल्यानकारी योगी शुरू होता है बाप तो है चेतन्य बीज रूप उनको सारे ज़ाड की नॉलिज है वह बीज भी अगर चेतन्य हो तो समझावे मेरे से यह ज़ाड ऐसे निकलता है परंतु जड़ होने कारण बता नहीं सकता हम समझ सकते हैं कि बीज डालने से पहले छोटा सा ज़ाड निकलता है फिर बड़ा हो फल देना शुरू करता है परंतु चेतन नहीं सब कुछ बता सकते हैं दुनिया में तो आजकल मनुश्य क्या क्या करते रहते हैं इन्वेंशन निकालते रहते हैं, चंदरमा में जाने की कोशिश करते हैं, यह सब बातें अभी तुम सुन रहे हो, चंदरमा तरफ कितना उचा लाखों माइल्स तक चले जाते हो, जाच करने के लिए कि देखें चंदरमा क्या चीज़ है, समुद्र में कितना दूर तक जाते ह जाच करते हैं परंतु अंतपा नहीं सकते, पानी ही पानी है, एरोपलेन में उपर जाते हैं, उनों को पैट्रोल इतना डालना है जो फिर वापिस भी आ सके, आकाश बेहद है न, सागर भी बेहद है, जैसे यह बेहद का ज्यान सागर है, वह है पानी का बेहद सागर, आकाश तत्व भी बेहद है, धर्ती भी बेहद है, चलते जाओ, सागर के नीचे फिर धर्ती है, पहाडी किस पर खड़ी है, धर्ती पर, फिर धर्ती को खोदते हैं, तो पहाड निकलाता है, उसके नीचे फिर पानी भी निकलाता है, सागर भी धर्नी पर है, उसका कोई अंत नहीं पा सकते हैं कि कहा तक पानी है, कहा तक धर्ती है, परमपिता परमात्मा जो बेहद का बाप है, उनके लिए बेयंत नहीं कहेंगे, मनुशे भल कहते हैं, ईश्वर बेयंत है, माया भी बेयंत है, परन्तु तुम समझते हो, ईश्वर तो बेयंत हो ही नहीं सकता, बाकी य अंत है ये पाच तत्व हैं आकाश, वायू, जल, पृत्वी ये पाच तत्व तमो प्रधान बन जाते हैं आत्मा भी तमो प्रधान बनती है फिर बापाकर सतो प्रधान बनाते हैं कितनी छोटी आत्मा है चो रासी जन्म भोगती है ये चक्र फिरता ही रहता है ये अनादी न प्राटक है इनका अंत नहीं होता यह परमपरा से चलाता है कबसे शोरू हुआ यह कहें तो फिर अंत भी हो बाकी यह बात समझानी है कबसे नई दुनिया शुरू होती है फिर पुरानी होती है यह पाँच हजार वर्ष का चकर है जो फिरता ही रहता है अभी तुम जानते हो बाकि उन्होंने तो धुका अयथात गपोडा लगा दिया है शास्तिरों में लिखा है कि सत्यू की आयू इतने लाखों वर्ष है तो मनिशे सुनते सुनते उनको ही सच समझ लेते हैं यह पता नहीं पढ़ता बगवान कब आकर अपना परिचय देंगे ना जानने के कारण कह देते हैं कल्यू की आयू चलिस हजार वर्ष अभी पड़ी है जब तक तुम ना जमझा हो अभी तुम निमतों जमझाने के लिए कि कल्प पांच हजार वर्ष का है ना कि लाखों वर्ष का वक्ती मार की कितनी सामगरी है मनुश्यों को पैसा होता है तो फिर खर्चा करते हैं बाप कहते हैं मैं तुमको कितने पैसे दे कर जाता हूं बेहत का बाप तो जरूर बेहत का वर्षा देंगे इससे सुख भी मिलता है आयू भी बड़ी होती है बाप बच्चो को कहते हैं मेरे लाडले बच्चो आयू श्वान भव वहां तुम्हारी आयू डेड़ सो वर्ष रहती है अभी काल नहीं खा सकता बाप वर देते हैं तुमको आयश्वान बनाते हैं तुम अमर बनेंगे वहां कभी अकाले मृत्यू नहीं होगी वहां तुम बहुत सुखी रहते हो इसलिए कहा जाता है सुख धाम आयू भी बड़ी होती है धन भी बहुत मिलता है सुखी भी बहुत रहते हैं कंगाल से सिर्टाज बन जाते हैं तुम्हारी बुद्धी में हैं बाप आते हैं देवी देवता धर्म की स्थापना करने वे तो जरूर छोटा जाड़ होगा वहाँ है ही एक धर्म एक राज्य एक भाशा उसको ही कहा जाता है विश्व में शांती सारे विश्व में हम ही पाड़ धारी हैं यह दुनिया नहीं जानती अगर जानती हो तो बताएं कब से हम पाड़ बजाते आएं अभी तुम बच्चों को बाप समझा रही हैं कीत में भी है ना बाबा से जो मिलता है सो और कोई से नहीं मिलता सारी प्रत्वी आस्मान सारी विश्व की राजधानी दे देते हैं ये लक्ष्मी नारण विश्व के मालिक थे फिर बाद में जो राजायादी होते हैं वे भारत के थे गायन भी है जो बाबा देते हैं वे और कोई देना सके बाप पी आकर प्राप्ति कराते हैं तो ये सारा ग्यान बुद्धी में रहना चाहिए जो कोई को भी समझा सको इतना समझने का है अब समझा कौन सकते हैं जो बंधन मुक्त हो बाबा के पास जब कोई आते हैं तो बाबा पूछते हैं कितने बच्चे हैं तो कहते पाँच बच्चे अपने हैं और छटा बच्चा शिबाबा है तो जरूर सबसे बड़ा बच्चा ठहरा न, शिबाबा के बन गए, तो फिर शिबाबा अपना बच्चा बनाए, विश्व का मालिक बना देते हैं। बच्चे वारिस हो जाते हैं ये लक्षमी नारायन शिबाबा के पूरे वारिस हैं आगे जन्म में शिबाबा को सब कुछ दे दिया तो वर्सा जरूर बच्चों को मिलना चाहिए बाबा ने कहा मुझे वारिस बनाओ फिर दूसरा कोई नहीं कहते बाबा ये सब कुछ आपका है आपका फिर हमारा है आप हमको सारे विश्व की बादशाही का वर्सा देते हो क्योंकि तुमको जो कुछ था वह दे दिया ड्रामा में नूद है न अर्जुन को विनाश भी दिखाया तो चतुरभुज भी दिखाया अर्जुन कोई और तो नहीं है इनको साक्षात कर हुआ देखा राजाई मिलती है तो क्योंने शिबाबा को वारिस बनाओ वह फिर हमको वारिस बनाते हैं ये सोधा तो बहुत अच्छा है कभी कोई से कुछ पूछा नहीं गुप्द सब कुछ दिया इसको कहा जाता है गुप्ददान किसी को क्या पता इनों को क्या हो गया किनोंने समझा इनको वेरा गया आया शायद सन्यासी बन गया तो ये बच्चियां भी कहती हैं पांच बच्चे तो अपने हैं बाकि एक बच्चा हम इनको बनाएंगे इसने भी सब कुछ बाबा के आगे रख दिया जिससे बहुतों की सर्विस हो बाबा को देख सब को खयाल आया सब घर बार छोड़ पा गए वहां से ही हंगामा शुरू हुआ घर बार छोड़ने की उन्होंने हिम्मत दिखाए शास्त्रों में भी लिखा है भट्टी बनी थी क्योंकि उन्होंको एकांथ जरूर चाहिए सिवाए बाब के और कोई याद न रहे मित्र संबंदियों आदि की भी याद न रहे क्योंकि आत्मा जो पतित बनी है उनको पावन जरूर बनाना है बाब कहते हैं इग्रस्त व्यवार में रहते हैं पवित्र बनो इस पर ही मुसी बताती है कहते थे यह स्त्री पूरुष के बीच में जगडा डालने वाला ज्यान है क्योंकि एक पवित्र बने दूसरा ना बने तो मारा मारी चल पड़े इन सबने मारे खाई हैं क्योंकि अचानक नई बात हुई है न, सब आश्चरे खाने लगे, यह क्या हुआ जो इतने सब भागते हैं, मनुश्यों में समझ तो नहीं है, इतना कहते थे, कोई ताकत है, ऐसा तो कभी हुआ नहीं, जो अपना घर बार छोड़ भागें, ड्रामा म है, शरीर है, जिससे काम करना है, आत्मा को भी याद की यात्रा से पवित्र बनाना है, तब ही पवित्र आत्मा ये वापिस जा सकती हैं, स्वर्ग में अपवित्र आत्मा तो जाना सके, काईदा नहीं, मुक्ती धाम में पवित्र ही चाहिए, पवित्र बनने में ही कितने व कावट थोड़े ही होती है कहां भी चले जाते थे यहां पवित्रता के कारण विखन पढ़ते हैं यह तो समझते हैं पवित्र बनने बिगर वापिस घर जाना सके धर्म राज द्वारा मोचरें अर्थात सजाएं खाने पड़ेंगी फिर थोड़ी मानी मिलेगी मोचरा नहीं खाएंगे तो पद भी अच्छा मिलेगा यह समझ की बात है बाप कहते हैं मीठे बच्चो तुमको हमारे पास आना है यह पुराना शरीर छोड़ पवित्र आत्मा बन आना है फिर जब पांच तत्व सतो प्रधान नए हो जाएंगे तब तुमको शरीर नए सतो प्रधान मिलेंगे सारे उथल पाथल हो नए बन जाएंगे जैसे बाबा इनमें आकर बैठते हैं वैसे आत्मा बिगर कोई तकलीफ गर्ब महल में जाकर बैठेगी फिर जब समय होता है तो बाहर आ जाती है तो जैसे बिजली चमक जाती है क्योंकि आत्मा पावित्र है ये सब ड्रामा में नूद है अच्छा मीठे मीठे से खिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्य सर आत्मा को पावन बनाने के लिए एक आंत की भटी में रहना है एक बाप के सिवाए दूसरा कोई भी मित्र संबंधी याद ना आए बुद्धी में सारा ग्यान रख पंधन मुक्त बन दूसरों की सर्विस करनी है बाप से सच्चा सोधा करना है जैसे बाप ने सब कुछ गुप्त किया ऐसे गुप्त दान करना है माया के विकराल रूप के खेल को साक्षी होकर देखने वाले माया जीत भव अब बाप नदा के वरदान को विस्तार में समझेंगे माया को वेलकम करने वाले उसके विकराल रूप को देखकर घबराते नहीं साक्षी होकर खेल देखने से मज़ा आता है क्योंकि माया का बाहर से शेर का रूप है लेकिन उसमें ताकत बिल्ली जितने भी नहीं है सिर्फ आप घबरा कर उसे बड़ा बना देते हो क्या करूँ कैसे होगा लेकिन यही पाठ याद रखो जो हो रहा है वो अच्छा और जो होने वाला है वो और अच्छा साक्षी होकर खेल देखो तो माया जीत बन जाएंगे स्लोगन जो सहनशील हैं वेकिसी के भाव स्वभाव में जलते नहीं व्यर्थ बातों को एक कान से सुन दूसरे से निकाल देते हैं ओम शांती